तो आइफॉन 8 इन 2022, क्या 2022 के लिए आप आइफॉन 8 ले सेकते हो, id12 के लिए आपका एक सही डिश्यन होगा, क्या उदाने आइफॉन आप करेंट इयर में खरिद सेकते हो, तो इनी सब सब सवालो का जबाब आज इस वीडियो में मैं देने की कोसिस करूँ जो सारे लोग मुझे रेगूलर देखते हैं या तो जो लोग मेरा सब्सकाइबर है उन लोगों को पता होगा इसी फोन को मैं लगबग दो महीने पहले खरीदा था रिफब्रीश कंडिशन में केसी फाई से और आज के डेट में आइफोन 8 आपको लगबग 15,000-16,000 के अंडर में मिल जाएगा चाहे आप फ्लिपका टूगूट से भी खरीच सकते हैं या तो केसी फाई से करीच सकते हैं आप लोकल मार्केट से भी इसको लगबग 15,000 में पाइचेज कर सकते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आप लोग का क्लियर हो जाएगा पुराने आइफोन आज के डेट में लेना सही है या गलत है तो चलिए फड़ा फेट वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले में बात करना चाहूंगा क्या-क्या आपको एडवांटेज मिल जाता है पुराने आइफोन में हालाकि ये आइफोन 8 है पांस साल पुराना फोन है लेकिन फ में भी इसका पॉफोमेंस जो है वो काफी आपको तगड़ा देखने को मिलेगा एक सिंगल वीडियो में मैंने यहाँ पे कभर किया था आइफोन 12 और आइफोन 8 में स्पीड में आपको कितना ज्यादा डिफरेंस पता चलता है तो वो वाला वीडियो आप लोग आई बटन है वो काफी तगड़ा आपको आज के डेट में भी मिल जाता है नेक्स्ट यहाँ पर मैं बात करना चाहूंगा इसका ओभरोल बिल्ड क्वालिटी पांस साल पुराना है लेकिन आज के डेट में भी यह जो भी मैटरियल से बनाया गया है चाहे इसका फ्रेम की अंगलोग ब लगता है ओवरोल इसका जो बिल्ड है और डिजाइन है वो काफी जादा मोडर्न है आज के डेट में भी अगर आप हाथ में पकड़ोगे तो आपको एजेब फ्लाक्सिप की तरह फील होगा यहां पे आपको लगेगा ही नहीं यह पास साल पुराना है लेकिन एंडुएट पराके दिक्कत होता है लेकिन यहां पर आई ओएस के केस में ऐसा नहीं है आई ओएस में रेगूलर अपडेट के साथ फोन का बहतरीन चल जाता है तो यहां पर बिल्ड क्वालिटी आज के डेट में भी बहुत अच्छा है इस फोन का नेक्स में बात करना चाहूंगा इसक बैटरी बहुत ही स्मोल एक बैटरी यूज किया गया है तो बैटरी वेकप इस फोन के साथ आपको उतना सही नहीं मिलेगा अगर आप मोडरेट से नीचे लेबल का यूजर हो आगर थोड़ा बहुत यूटूब करते हो फरसब करते हो फेस्बूक करते हो कॉलिंग परपस क नहीं करेगा उसकेस में आपको लगवग 5-6 बजे इसका बैटरी जो है वो डाउन हो जाएगा तो अगर आपको बैटरी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो उसकेस में आइफोन 8 आप बिल्कुल ना ले नेक्स बात करता हूं मैं केमरा का यहां पर इस फोन का जो केमर क्वालिटी देखने को मिलेगा हाला कि यहां पर आइफोन सी 2020 में भी इससे आपको बैटर केमरा क्वालिटी मिलता है इसका केमरा क्वालिटी आपको उतना खास देखने को नहीं मिलता है तो यह चीज आप लोग नोट कर लेना आप आप लोग आ जाते हमारे final conclusion के उपर क्य अगर आप आइफोन 8 को 2022 में खरीज सकते हो अब यह डिपेंड करता है आपके ऊपर आपको किस तरह का फोन चाहिए अगर आपको software का एकदम बहतरीन चाहिए design का एकदम बहतरीन experience चाहिए overall आपको iOS experience करना है उस case में इस device को आप purchase कर सकते हो लेकिन यहाँ पे अगर आपका battery और camera priority है साथी साथ इसका design आप front से देख लो front से आपको design उतना ज़्यादा पसंद नहीं आएगा क्योंकि यह जो trend है वो 2018-19 का trend है यहाँ पे आपको बड़े बड़े चिन मिल जाता है लेकिन पीछे से phone काफी ज़्यादा luxury आपको लगता है तो आशा करता हूँ आपका doubt यहाँ पे clear हुआ है अगर आप पुराने iPhone लेने का सोच रहे हैं तो आप ले सकते हो बेजी जग आप camera और battery आपको उतना ज़्यादा improvement देखने को नहीं मिलेगा बाकी यहाँ पे सारे चीज अगर आप multi-dusking की बात करते हो अगर आप processing power की बात करते हो design quality की बात करते हो तो आज के date में भी आप 2-3 साल पुराने iPhone को definitely purchase कर सकतो कोई issue नहीं है तो यह था complete video आसा करता हूँ आप लोगों को यह help हुआ है बाकी अगर चैनल में आप लोग ने हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे motivate करते रहे हम मिलेंगे आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care bye bye